यह चेक करो जड़ा ओहो हो जी साड़ेदिली टीम आप सब का स्वागत करती हो और आज हम आये हैं जी शेगाओं कचोरी वाला के हाँ यह नाकपर में चलिए देखते हैं शेगाओं कचोरी के साथ और क्या मिलता है यहां पर यह जी इनकी गर्मा-गरम शेगाओं कचोरी आप देख सकते हो एक उस्टम क्रिस्पी क्रिस्पी और यह है जी इनका मसाला जो फिलिंग रहती है कर्षोरी के अंदर ऑच्छा जीरा तेल उडाद अच्छा मूं की दाल भी जाती है थोड़ा सा बेसन भी जाता है क्या बात है तोस्तों अभी छोटे-छोटे बॉल्स बना के मैदे के अंदर फिल करके उसको जोटा सा बॉल बनता है जिसको फ्लैट किया जाता है और इस्टोर का टाइमिंग क्या आपके क्या प्राइज इसका दस रुपे पर पीस एक पीस का दस रुपे सिर्फ और सिर्फ दस रुपे में आपको एक कचोरी मिलती है कि वह ने फिलिंग इस तरह से डाली है कि आप देख सकते हो फ्लैट करने के बाद भी चारों तरफ अंदर दो के अंदर फैल चुका है जो भी मसाला है इनका कि यह कई है जी गर्मा गरम तेल में कचोरियां कि यह अपने आप उपर आएंगी कि कितने टैम में बन जाएगी यह पांच मिन्ट के अंदर गर्मा गरम कचोरी हो जाएगी जी तैयार अब है एक है एए तो अच्छा आफ है चेक करो जड़ा कि हो तो हो हो अब लग रही है हमारी कचोरी की प्लेट अच्छा अच्छ बीच में होल किया जाता है पहले यह जए पुदीने की चट्नी सबसे पहले हरी मिर्ची और पुदीने की चट्नी जई है उसके बाद जई है यह जई हमली की चट्नी यह जई दिया हरा वाला प्याज आगे शेव साथ में एक और हरी मिर्ची और उपर से चाट में साथ साई दोस्तों यह है जी शेगां कचोरी सिर्फ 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 दस रुपे प्राइद है इसका इसकी लोकेशन में आपको समझा देता हूं हमें इस समय वी सीए स्टेडियम सदर के आसपास यह जो सीजा रोड जा रहा है यह जाएगा माउंट रोड की तरफ और इस तरफ जो रोड जा रहा है यह जा रहा है डिस्ट्रिक कोट की तरफ जिला की तरफ तो आप नाकपुर में अगर रहते हों तो आप जरूर आपने दोस्तों को लेके तब तक आप वीडियो को लाइक करें शेर करें अपने दोस्त तो के साथ अगर आपको अच्छी लगी हो तो मिलते हैं अगली वीडियो में कीप वॉच्चिंग